भगवान राम का प्रसाद का वितरण करते हुए सभी भंडारे की आयोजकों ने कहा कि जिस तरह से वर्षों पुराने राम मंदिर की स्थापना को पूर्ण कर इस दिन को ऐतिहासिक बनाया गया है। अयोध्या के राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह को देश भर में भव्य रूप से मनाने के लिए सभी से आवाहन किया गया था, लिहाजा सोमवार का दिन पूरा भक्तिमय नजर आया। वहीं नरेंद्र मोटवानी, राजेंद्र मोटवानी, प्रकाश भाऊ इस भड़रा कार्यक्रम में शामिल हुए। सुबह से ही राम की भक्ति में भक्ति डूबे रहे, यही नहीं बिलासपुर में जगह जगह भव्य भंडारे का आयोजन किया गया। शहर में जिस और भी नजर दौड़ाई गई भंडारे का नजारा हर कदम पर नजर आया। जिस सड़क से भी लोग गुजरे वह भंडारे का संग्रह देखा गया। भगवान राम का प्रसाद का वितरण करते हुए सभी भंडारे की आयोजकों ने कहा कि जिस तरह से वर्षों पुराने राम मंदिर की स्थापना को पूर्ण कर इस दिन को ऐतिहासिक बनाया गया है, वह युगों युगों तक याद रखा जाएगा। निश्चित तौर पर मंदिर बनने से अब अयोध्या में भी रामलला दर्शन करने पहुंचने वाले लोगों की संख्या में इजाफा होगा तो देश में भी लोग राम भक्त के साथ उनकी आराधना करते नजर आएंगे। सोमवार को जिस तरह से शहर में राम भक्ति का माहौल नजर आया, वह निश्चित तौर पर बताता है कि भारत धार्मिक आस्था वाला देश इसीलिए माना जाता है।
ये आज भगवान श्री राम के 500 साल के भी ज़्यादा वनवास के बाद जो आज प्राण प्रतिष्ठा हो रही है पूरे देश नहीं, पूरे विदेश नहीं, पूरे ब्रह्मांड में, तो उसका यहाँ पर हम लोग पूरा हर्ष के साथ आनंदित होकर यहाँ के गुरु नानक चौक के जो रहवासी हैं वो मना रहे हैं। कल पूरे बिलासपुर में रैली निकली थी, बहुत ही शानदार थी, हम सभी उसमें शरीक हुए थे और इसमें भी हर चौक चौराहे पर आपको यही माहौल मिलेगा, यही राममय आपको मिलेगा पूरा माहौल। जय श्री राम, जय श्री राम। मेरा नाम प्रकाश विधानी।
को प्राण प्रतिष्ठा की हार्दिक शुभकामनाएं। 500 साल वर्ष के पूर्ण हमारे राम जी आए हैं, हमको स्वागत करना है, अच्छे से दिल से भाव से स्वागत करना है। इतने सालों की जो पूर्वजों की ये हमारी प्रतिष्ठा थी कि हमको करना ही है, जिन्होंने अपनी जान गंवाई इस, इसके पीछे हम लोग को ये चीज़ के लिए खुशियाँ मनानी चाहिए। धन्यवाद।